तो हेलो काईस कैसे हो सब लोग सो गाइस देख रहे हो वह दा लेजन्ट एपला पातो का गेम ले और गाइस आप लोगो पातो का मुवमेंट तो आपको पता यह कितना ज्यादा यूनिक मुवमेंट है उसके साथ एक्यूरेसी और आईक्यू भी निक्स लेवल है और गाइस आप लोग इस वीडियो को पुरा देख देखना है और गाइस देखो बैक्राउंड में अभी जो गेम ले चल रहा है ना यह काईस मेरा गेंप्ले और गाइस दो मैं कितना ओपी तरीके से अपेला पातो जैसा मुवमेंट करके क्या फाइदा होगा हमें तो गाइस देखो म या फिर CS रैंग भी खेल लो ना तब भी आपको यह मुवमेंट बहुत ही जादा हेल्प करेगा अगर कोई बंदा कौवर्ड में चुपा हुआ बैठा है तो गाइस अगर आप लोग ऐसा मुवमेंट करोगे तो वह गाइस कौवर्ड से निकलेगा और आपको मानने के 1v4 कर्श्रम अगर आप लोग खेल जो और आप लोग लगा के नहीं खेले ना दिमाग लगा के नहीं खेले तो गाइस आप लोग ऐसे ही मर जाओगे तो गाइस यह वीडियो ना वन अफ दा बेस्ट वीडियो होने वाला है मेरा और देओ काईस मैं आप लोगों को आप लोग फ्लीज वीडियो को लाइक कर देना आज के लाइक है में रखते सिक्सके लाइक आई होव की सिक्सके लाइक हो जाएंगे और दो पटा फट चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल लोडिफिकेशन को भी ज़रूर से आउन कर देना विज़ों सबसे पहले मैं आ आप लोगो सिर्फ दो बटन का यूज करने सिर्फ दो बटन का यूज बटन का यूज करने पहलले युज्ट बटन और दूसरा नमबरा पटन है वह क्राउच बटन अग् Ingredibi और आप लोग ऐने दो बटन को चाएस कशी टरा से कैसे यूज़ करने में आप लोग्यां ग बत उतलों कुछ नहीं करना है यह दोनों बटन घश्ट खोले और इसके साथ आप लोगो अमना कैमेन मोवेंट भी करना है मिलेच्छ िदर जिदर भी आप कैर ऊपवोगों और शीमाना है बस लोग आप लोग इसको ही प्रैक्टीस करना है और वह मैं ट्रेनिंग में जाके आप फिर अंदर घुसने बाहर जाना है अंदर घुसने है और गाइस जब भी आप लोग यह step कर रहे हो आप लोगो एपला पातो हो जैसा movement करते हुए जैसे कि मैं पहले आप लोगो बोला था run करना है फिर गाइस crouch बटन को करना है फिर फिर पांच करना तरणं काइस आप लोगो फिर से Bohol के अंदर आहाँ जहात говорить में को मार रहे हुर घुक के लिए मोंटेज जी से बनाते हो तो एक्शा गेम लेड़ तो पते ही नेक्स लेवल दिखने वाला है मॉंटेज में और कोई बंदा है और अगर आप लोग ऐसा मुवमेंट करके निमी को मार रहो ना तो उसका तो हालत खराब हो जागा उसको तो करते ही ओपी लगेगा आपका गेमप्ले और गाइस देखो और एक चीज़ भी मैटर करते ह ऐसा जगा पर एक फायर रन बटन और क्राउज बटन रखना ताकि आप लोग एजीली कांट्रोल कर पाओ और गाइस देखो अगर आप लोग त्री फिंगर या फिर फोर फिंगर प्लेयर हो तब गाइस यह आपके लिए बहुत ही जादे इसी होने वाला है और अगर आप आप लोग आप लापातो जैसा मुवमेंट करोंगे देखना आपका जो गोली है वह जातर मिस जाएगा और आपको हैट्शॉन मारने में भी प्रॉब्लेम आएगा बट गाइस दर लेजेंट आप लापातों को आप लोग देखी सकतो इसना फास मुवमेंट करते हों कितना आप लोग को ऐसा चार बंदा होगा तो काईस आप लोग को मुवमेंट करते हुए क्या करना पड़ेगा अपको तो आपको तो पता है आप लोग जादा मुवमेंट करते हुए जादा ही नहीं लगता बड़ जब भी 1v4 खेलोगे तो सीधी सी बात आप लोगो मुवमेंट करना पड़ेगा और मुवमेंट करते हुए आप लोगो हेट शॉट मानना पड़ेगा तब ही आप लोग 1v4 situation हैंडिल कर पाओगे और मुवमेंट के साथ accuracy मेंडेन करना सबसे जादा टफ होता है बड़ एक बार अगर आप लोग यह सीख लिये ना तो आपका accuracy जो है next level हो जाएगा यार आप लोग 1v1 custom 4v4 custom हर एक custom में देखना आपका accuracy next level चला जाएगा और उपर से आपका CS rank भी बहुत जादा आप लोग बूया कर पाओगे CS rank में भी तो आप लोग मुवमेंट दिखा दिखा के सामने वाले इनमी को headshot देना है तब ही आपका accuracy बढ़ेगा और जो कि आप लोगे तो आपका accuracy थोड़ा बढ़ जाएगा वह एक दशा और डीवी करेक्टर यह तो आप लोग लोगे तो आपका recoil थोड़ा कम जाएगा तो इसी वेज़े से आप लिटरली मैं बता रहा हूं आप लोग one of the best player हो जाओगे अगर यह तीनों चीज़ आपके अंदर हुआ तो करने के लिए आप लोग को अपना presence of mind भी अच्छा करना पड़ेगा जो कि काई आप लोग वन वीफोर कस्ट्रम खेल की एजीली कर सकतो चैसी कि मैं वन वीफोर कस्ट्रम खेल रहा हूं और कर दिया और करने के तुरंद बाद सामने वाले बंदे ने दो बंदे ने मेरे को मैं चाहूं तो इनके उपर दे सकता है अगर मैं फायर देने गया तो सामने वाले ने मेरे को बॉड़ी शॉर्ट भी मार दिया ना तभी गाइस मैं नौक हो जाओ तो इसी वाज़े से मैं बैक आ रहा हूं आपको यह पता होना चाहिए कि कब आप लोगो पीछे आना है कब कब लोगो फायर करना है कब लोगो मेडिकिट मानना है सब कुछ आप लोगो पता होना चाहिए और गाइस लोगो अकेला सबको घुमा फिरा के मानना पड़ेगा और सीधी सी बात है आपका IQ भी अच्छा हो जाएगा और 1v4 अगर आप लोग आप लोग इसी लीड़ी समाल लोगे यार और आपका 4v4 कश्रम में भी अच्छा कासा आपका IQ हो जाएगा गाइस 1v4 खेलो अकेला एक चार बंदे को हैंडल करना सिख लो बस आईक्यू आपका आउटमेटिक इंक्रीज हो जाएगा और बाकी आप लोगो थोड़ा गेम भी खेलना पड़ेगा अगर गे आप लोगों और एक क्लिप भी दिखा देता हूं आइक्यू का जैसी कि मैं अपने करते हुए जैसे कि मैंने उस बंदे को यूएंपी से बहुत ही जाद अच्छा कासा डैमेज दे दिया था तो इसी वेज़े से काई मैं क्या किया मलग लूवल इटर नहीं लगा है गन करके मार दिया और उसको मौका भी नहीं मिला और गैस मैंने इसको हैट्शॉट दे दिया यह आपके प्रैक्टिस के ऊपर यह जितना जादा आप लोग प्रैक्टिक्स करें उतना जादा आपका मोमेंट एकुरेसी आइकूस सब कुछी ऑटमेटिक इंपीस हो जाएगा और तो आप लोग जरुट से राइट वाली वीडियो देखो या फिर अगर आप लोगो सीएज रैंक बेस्ट गन कॉमिनिशन के बारे में जानना है तो आप लोग जरुट से लेट वाली वीडियो देख सकते हो